हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं घर पे दूध के से ice-cream बना रही हूँ। तो ये घर का दूध है, हमारे घर पे गाय है, तो ये प्योर दूध है। अभी मैं इसको गर्म होने के लिए चढ़ा दी हूँ और इसमें थोड़ा सा उबाल आया है। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे बादाम जो है, काजू और बादाम, उसको मैं डाल रही हूँ। काजू और बादाम को मैं पहले ही इसमें डाल रही हूँ और अभी इसमें डालूँगी मैं शक्कर। और इसको अच्छे से तब तक पका, तब तक इसको मैं उबालूँगी जब तक ये पूरी तरह से गाढ़ा नहीं हो जाता। और बीच-बीच में मैं इसको हिलाती रहूँगी इस तरह से। और अभी तो लॉकडाउन है, कोरोना का टाइम है, तो कुछ भी बाहर से नहीं मिल रहा है, तो शुभम को मैं यही दे रही हूँ और उसे अच्छा भी लगता है घर का बना हुआ। अभी मुझे कुछ भी और नहीं मिला, इसीलिए मैं सिर्फ इसमें काजू और बादाम ही डाली हूँ। इससे टेस्ट जो है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये हो चुका है और अभी मैं इसको एक कटोरी में निकाल दी हूँ ताकि ये ठंडा होने के लिए इसमें अभी। और ये देखिए बहुत ही गाढ़ा हो चुका है। अब इसको ऐसे भी खाओगे तो भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इसको अभी ठंडा होने के लिए इसी में रखूँगी। और ये प्लास्टिक की जो चाय कप आती है छोटी-छोटी, मैं उसी में रख दूँगी। तो यहाँ पे शुभम देखिए यहाँ आ गया है और यही डाल रहा है। तो मेरे पास ice-cream डंडी नहीं थी और अभी सारी दुकानें बंद हैं तो नहीं मिला, इसीलिए मैं इसमें जो छोटी-छोटी चम्मच थी उसी को मैं डाल रही हूँ। और ये मटका है, ये मटका कुल्फ़ी था इसमें, तो ये इसके मटके को मैं ऐसे ही रख दी थी, तो अभी इसमें भी मैं भर के रख दूँगी। देखिए इसमें ढक्कन भी था, तो ये मटका बहुत ही अच्छा लगा मुझे, इसीलिए मैं इसको रखी थी। और अभी नेक्स्ट डे मैं उसको रात भर रख दी थी, तो सुबह ये देखिए मेरा ice-cream बहुत ही अच्छे से जम गया है। इसमें मैं थोड़ा सा निकाल के दिखा रही हूँ, ये बहुत ही अच्छे से जमा हुआ है। और मैं मटके में इसीलिए करी ताकि पूरा तो खा नहीं सकता, बार बार जब भी उसको खाने का मन करेगा थोड़ा थोड़ा निकाल के खाता रहेगा। और यहाँ से ये निकाल रहा है छोटा, उसका जो प्लास्टिक की कप में था उसी को।
और यहाँ पर शुभम पढ़ाई कर रहा है तो मैं इसको दिन में दो घंटा कम से कम बिठा देती हूँ, ताकि इसका जो भी होमवर्क रहे या पढ़ाई जो भी वो कंप्लीट हो जाए। एक साल नहीं, दो साल हो गए बच्चे घर में पढ़ रहे हैं और बिल्कुल भी इनका मन नहीं लगता घर में पढ़ने के लिए। ये खुद बोल रहा था कि दो साल हो गए स्कूल को नहीं देखे हैं, स्कूल की याद आ रही है। तो जितने पढ़ाई स्कूल में होती थी उतने तो घर में होती नहीं है, फिर भी पढ़ाई कर रहे हैं। और सुबह सिर्फ़ घर का काम नहीं, उसे बाहर का काम भी करना पसंद है, पढ़ाई भी करता है, सब कुछ चीज़। यहाँ पे गोबर निकाल रहे हैं खेत में डालने के लिए, तो ये इस काम में भी बढ़िया है। और अभी बच्चे घर पर हैं, वो भी बोर हो रहे हैं, तो उन्हें जो भी काम करने के लिए आप बोलो वो कर लेंगे। और वैसे भी शुभम को इस ऐसे ही कुछ काम करना जब बहुत ही ज़्यादा पसंद है उसे। तो ये जो गोबर है इसको निकाल के खेत में डालेंगे। खेती करने से पहले ही इस तरह से करते हैं गाँव में। और ये गोबर जाता है हमारे गोबर गैस से निकलता है। अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि गोबर गैस हम कहाँ पे, ये जो टंकी है इसी में गोबर जो है उसको डाल के उसको पानी से घोलते हैं। फिर वो आता है और नीचे गैस बनता है और गैस में इस जो पाइप है छोटा सा, इस पाइप से वो किचन तक गया है। और जो एक्स्ट्रा गोबर रहता है वो यहाँ टंकी पे निकल कर वहाँ बाहर तरफ़ निकल जाता है। उसी को फिर जब खेती करते हैं तब इसको निकाल के खेत में डाल देते हैं, तो ये अच्छा रहता है खेती के लिए भी। चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ हमारे खेत बाड़ी तरफ़, बाहर की तरफ़ घर की पीछे है ये। यहाँ कुछ कुछ पेड़ भी जगाए हैं और घास भी है, तो घास को काट के गाय और भैंस है उनको देते हैं। और यहाँ पे लौकी है, खीरा है और कुछ कुछ ऐसे है, थोड़ी सी सब्जी है। यहाँ पे एक खीरा का, खीरे का पेड़ है छोटा सा, तो बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है इस बार, एक ही देखिए और है ऐसे ही छोटे छोटे और हैं।
और यही पीछे की तरफ़ हम अपने गाय और भैंस जो है उन्हें यहाँ पे बांधते हैं, यहाँ रहते हैं ये। तो चार ही हैं, दो भैंस है, एक बछड़े है और एक गाय है। और इस साइड इन्हें खाने के लिए जो कुटी धान की जो निकलता है उसी को देते हैं, तो यही है। आप लोग ज़रूर बताना कि आज का मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ like और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.